ऑस्टेनाइट को कूल करने पर ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि किस मेथड से हम उसे कूल कर रहे हैं। हम उसे वेरी स्लो कूलिंग कर रहे हैं या फिर हम फास्ट कूलिंग कर रहे हैं या फिर हम रैपिड कूलिंग कर रहे हैं। तब हमें पता चलता है इन्हीं कूलिंग की वजह से कि कौन सा माइक्रोस्ट्रक्चर आपको मिलेगा। तो आइए जानते हैं एक ऐसे ही माइक्रोस्ट्रक्चर के बारे में, इसके बारे में अक्सर बच्चे कंफ्यूज रहते हैं और एग्जाम में उसके लिए क्या-क्या पढ़ना चाहिए ये पता नहीं चल पाता, और उसका नाम है मार्टेंसाइट। तो मार्टेंसाइट बनता कैसे है, आइए सबसे पहले ये देखते हैं। मार्टेंसाइट बनता है बच्चों क्विंचिंग नाम के एक प्रोसेस से। क्विंचिंग प्रोसेस जो होता है बच्चों, क्विंचिंग प्रोसेस बहुत ही फास्ट कूलिंग होती है किसकी, हॉट ऑस्टेनाइट स्पेसिमेन की। तो कोई भी हॉट इस पे ऑस्टेनाइट स्पेसिमेन लीजिए और उसे जब आप बहुत ही fast cooling, extremely fast cooling करते हैं तो उसे क्विंचिंग कहते हैं। तो इससे क्या पता चलता है, इससे जो स्ट्रक्चर बनेगा बच्चों उसे हम मार्टेंसाइट कहते हैं। बहुत सिंपल सी चीज है, इस पर ज्यादा आपको सोचने की जरूरत नहीं है। It is very very simple. और माइक्रोस्ट्रक्चर कैसा दिखता है in the microscope of martensite, वो कुछ इस तरह का दिखता है। अब बच्चों माइक्रो जो स्ट्रक्चर तो आपको पता चल गया कि मार्टेंसाइट किस तरह मिला। अब इसकी कुछ प्रॉपर्टीज याद रखना बच्चों, ये बहुत ही हार्ड होता है, बहुत ब्रिटल होता है, मेटास्टेबल होता है, नो सीमेंटाइट, इसमें सीमेंटाइट बिल्कुल नहीं पाया जाता है, and super saturated with carbon atom, यानी कि इसमें कार्बन एटम बहुत ज्यादा पाए जाते हैं। मेटास्टेबल इसलिए कहा है मैंने क्योंकि इसको आप किसी और फॉर्म में भी फौरन चेंज करते हो, क्योंकि मार्टेंसाइट को डायरेक्टली कभी भी यूज नहीं किया जाता because of very hard and brit-, very high brittleness and very high hardness. अब ये बच्चों होता कैसे है, जब आप ऑस्टेनाइट को अबव यूटेक्टॉइड टेम्परेचर, जो कि कितना है बच्चों, जो कि आप देख रहे हैं यहां पर 723 डिग्री सेंटीग्रेड है, जब कोई स्पेसिमेन ऑस्टेनाइट की आप इसे रैपिड कूलिंग करते हैं तो सी कर्व की नोज से पहले ही ये आपका कर्व गुजर जाता है और लगभग 280 डिग्री सेंटीग्रेड पर आपका मार्टेंसाइट बनना स्टार्ट होता है और लगभग लगभग 80 डिग्री सेंटीग्रेड तक बनकर कंप्लीट हो जाता है। तो याद रखना बच्चों कि ऑस्टेनाइट को से जब आप मार्टेंसाइट बनाते हैं तो उसे किसी और फेज में बदलने का टाइम नहीं मिल पाता है, क्योंकि एक्सट्रीमली फास्ट कूलिंग होती है और वो सीधा मार्टेंसाइट में कन्वर्ट हो जाता है, यहां तक कि वो सी कर्व की नोज को भी टच नहीं कर पाता। अब देखते हैं कि इसकी कुछ और प्रॉपर्टीज। मार्टेंसाइट का क्रिस्टल स्ट्रक्चर क्या होता है, इसमें बहुत कंफ्यूजन रहता है बच्चों, याद रखना। मार्टेंसाइट का जो क्रिस्टल स्ट्रक्चर होता है वो बीसीसी यानी कि बॉडी सेंटर्ड क्यूबिक ना होकर बच्चों बॉडी सेंटर्ड टेट्रागोनल होता है। अब ये बॉडी सेंटर टेट्रागोनल होता क्या है बच्चों, याद रखना, इसमें फेस की लंबाई, ये दोनों डायमेंशन जो है बच्चों, ये दोनों डायमेंशन सेम रहेंगी, जबकि ये तीसरी डायमेंशन जो हाइट है बच्चों वो आपकी डिफरेंट रहेगी। आपको पता है अगर ये तीनों डायमेंशन सेम होती हैं तो उस स्ट्रक्चर को हम क्यूबिक स्ट्रक्चर कहते हैं, लेकिन ये क्यूबिक ना होकर टेट्रागोनल है जिसमें दो साइड्स तो इक्वल होती हैं लेकिन थर्ड साइज इन दोनों साइड से बिल्कुल अलग होती है और इसके ठीक बीच में भी एक एटम पाया जाता है, इसलिए इसे बॉडी सेंटर्ड टेट्रागोनल कहा जाता है। अब कुछ और इंपॉर्टेंट चीजें बच्चों, जैसे कि आपको पता है कि जब आप हॉट ऑस्टेनाइट को क्विंच करते हो, यानी कि बहुत ही हाई स्पीड से ठंडा करते हो, किसमें बच्चों, या तो किसी ब्राइन सॉल्यूशन में या फिर बच्चों किसी आपका प्लेन वाटर में, जो प्लेन वाटर होता है, तब आपको मार्टेंसाइट स्ट्रक्चर मिलता है। से ही क्विंचिंग कहा जाता है। और क्विंचिंग से क्या होता है बच्चों, याद रखना, ऑस्टेनाइट को कन्वर्ट किया जाता है मार्टेंसाइट में। और इस दौरान क्या होता है बच्चों कि ऑस्टेनाइट डिस्टॉर्ट होता है, उसमें डिफॉर्मेशन देखने को मिलती है, जिससे प्रोड्यूस होती है काउंटलेस डिसलोकेशन। और ये काउंटलेस डिसलोकेशन जो है इन्हीं की प्रेजेंस की वजह से मार्टेंसाइट शेयर, शेयर स्ट्रेस के अगेंस्ट बहुत हाई रेजिस्टेंस रखता है। इतना हाई रेजिस्टेंस होता है शेयर स्ट्रेस के अगेंस्ट कि उसे कट करना भी बहुत मुश्किल होता है। जैसे कि आप जानते हैं कटिंग करना भी एक शेयरिंग प्रोसेस है। क्विंचिंग जो है बच्चों जनरली क्या होता है, मार्टेंसाइट के केस में स्पीड ऑफ साउंड की बराबर स्पीड से की जाती है। तो आप देख सकते हैं कितनी ज्यादा क्विक कूलिंग होती है कि किसी गर्म चीज को उठाकर सीधा ब्राइन सॉल्यूशन या वाटर में डाल दिया जाता है, जिससे एक कुछ ही सेकंड्स में वो पूरी तरह ठंडा हो जाता है। और इस क्विकनेस के दौरान, इस जल्दी के दौरान क्या होता है बच्चों, कार्बन एटम को डिफ्यूज होने का टाइम ही नहीं मिलता, क्योंकि जब कार्बन एटम डिफ्यूज होता है तो सीमेंटाइट बनता है। इस वजह से मार्टेंसाइट में सीमेंटाइट नहीं पाया जाता है, because there is no time of carbon diffusion. और इसीलिए क्विंचिंग को हम डिफ्यूजन लेस प्रोसेस भी कहते हैं। अब क्योंकि मार्टेंसाइट का टेम्परेचर थर्मल इक्विलिब्रियम से कोई रिलेशन नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि थर्मल जो इक्विलिब्रियम जब तक आप किसी स्ट्रक्चर के साथ नहीं जोड़ेंगे तब तक वो आपको किसी भी हालत में आयरन आयरन कार्बाइड डायग्राम पर दिखाई नहीं देगा। तो याद रखना बच्चों, मार्टेंसाइट का जब कोई रिलेशन नहीं है थर्मल इक्विलिब्रियम के साथ तो बच्चों वो आयरन आयरन कार्बाइड डायग्राम जो होता है बच्चों उस पर नहीं दिखाई जाता। इसलिए phase diagram पर कभी भी आप मार्टेंसाइट नहीं दिखाएंगे, परलाइट दिखाएंगे, फेराइट दिखाएंगे, ऑस्टेनाइट दिखाएंगे, लेडेब्यूराइट दिखाएंगे, सीमेंटाइट दिखाएंगे, लेकिन कभी भी मार्टेंसाइट नहीं दिखाते। उसका रीजन सिर्फ एक, क्योंकि मार्टेंसाइट थर्मल इक्विलिब्रियम से इसका कोई मतलब नहीं है, इसमें क्विकली आपकी कूलिंग, कूलिंग होती है।
ओके, तो जब स्टील में कार्बन परसेंटेज 0 से 0.6% तक होता है बच्चों, तो जो मार्टेंसाइट बनता है उसे हम कहते हैं lath martensite. Lath martensite, lath martensite का क्या मतलब होता है? लेथ का मतलब होता है पतली पतली स्ट्रिप्स एक के ऊपर एक सैंडविच होकर, यानी कि बहुत ही पतली पतली परत होती है जो एक के ऊपर एक सैंडविच रहती है। तो जब कार्बन परसेंटेज पॉइंट जीरो से लेकर पॉइंट सिक्स परसेंट तक होता है स्टील में, तो बनने वाला मार्टेंसाइट लेथ मार्टेंसाइट कहलाता है। जबकि अगर ये परसेंटेज अप टू 1% तक है तो बनने वाला मार्टेंसाइट को हम प्लेट मार्टेंसाइट कहते हैं। अब यहां पर प्लेट का मीन क्या है बच्चों? प्लेट का मीन है कि इसमें जो स्ट्रक्चर होगा वो लेंटिकुलर शेप का होगा। Now what is lenticular shape? It is just like double convex shape, यानी कि कुछ इस तरीके से, कुछ इस तरीके से। अब इसको अगर आप माइक्रोस्ट्रक्चर में देखते हैं कि कैसा ये दिखाई देगा, तो देखिए ये है आपका लेथ। आप देख रहे हैं यहां पर ये पतली पतली परतें एक के ऊपर एक हैं। ध्यान से देखिए, ये पतली पतली परतें जो आपको दिख रही हैं, जबकि यहां पर डबल कॉन्वेक्स शेप है और ये भी आप देख रहे हैं जिग जैग मैनर में है, टेढ़ी मेढ़ी लगी रहती हैं। तो जिग जैग पैटर्न भी यहां पर देखने को मिलता है। तो दो तरह के मार्टेंसाइट आपने देखे, लेथ एंड प्लेट, दोनों के स्ट्रक्चर में क्या फर्क है ये हमने यहां पर जान लिया है बच्चों। नाउ मार्टेंसाइट जो होता है बच्चों, आपको पता है स्टील में हार्डनेस प्रोवाइड कराने के लिए इंट्रोड्यूस कराया जाता है, लेकिन इस हार्डनेस के साथ साथ एक बहुत ही बड़ी खराबी आती है जिसे हम क्या कहते हैं बच्चों, ब्रिटलनेस। ब्रिटलनेस की वजह से भी क्या होता है, ब्रिटलनेस होने की वजह से मार्टेंसाइट को डायरेक्टली इस्तेमाल करना लगभग इम्पॉसिबल है। तो इसी ब्रिटलनेस को कम करने के लिए हम क्या करते हैं बच्चों, हम करते हैं एक प्रोसेस जिसे टेम्परिंग कहा जाता है। लेकिन टेम्परिंग में एक्चुअली होता क्या है, हार्डनेबिलिटी मेंटेन की जाती है। तो सबसे पहले जानते हैं व्हाट इज हार्डनेबिलिटी। हार्डनेबिलिटी क्या होती है, किसी भी फेरस एलॉय की मार्टेंसाइट में कन्वर्ट होने की एबिलिटी जो होती है वो हार्डनेबिलिटी कहलाती है। अक्सर बच्चे से हार्डनेस और हार्डनेबिलिटी इन दोनों में कंफ्यूज रहते हैं कि what is hardness and what is hardenability. Hardness एक सरफेस प्रॉपर्टी है जो कि किसी भी मटेरियल के सरफेस पर कितना आप स्क्रैच, स्क्रैच रेजिस्टेंस प्रोवाइड करा सकते हैं, कितना वो जो है, ए, ड, ए, ड, जो वो होता है बच्चों की स्क्रैच डालना है या फिर किसी तरह से आइडेंटेशन डालनी है, उसके अगेंस्ट कितना हाईली रेजिस्टिव है वो, उसकी हार्डनेस उतनी अच्छी कहलाती है। जबकि hardenability is the ability of ferrous alloy to convert into martensite. कितना जल्दी, कितना अच्छे तरीके से कोई फेरस एलॉय मार्टेंसाइट में डायरेक्टली कन्वर्ट हो सकता है, उसी को हम हार्डनेबिलिटी कहते हैं। हार्डनेबिलिटी को दूसरे तरीके से भी समझा जा सकता है कि एक तरह की डेप्थ है बच्चों। डेप्थ किसके नीचे? बिलो अ कोई सरफेस, किसी कोई सरफेस के ठीक नीचे उस सरफेस तक की ये डेप्थ है जिस सरफेस पर आपको 50 एचआरसी की हार्डनेस मिल, मिल जाए। यानी कि जैसे ही 49 एचआरसी का कोई सरफेस आएगा वहां तक आपकी हार्डनेबिलिटी नहीं मानी जाएगी। क्वीन सरफेस से उसी सरफेस तक की डेप्थ को मेजर करना है जहां तक आपको 50 एचआरसी की हार्डनेस मिलेगी। ओके, अब बच्चों ये टेम्परिंग की बात हुई है, अगर ये टेम्परिंग होती किस लिए है? Actually it is use to reduce the brittleness. इसी ब्रिटलनेस को कम करने के लिए बच्चों हम क्या करते हैं, हम यूज करते हैं टेम्परिंग एक प्रोसेस। टेम्परिंग में क्या होता है बच्चों, martensite को रीहीट किया जाता है till the temperature from 250 degree centigrade to 650 degree centigrade. Depend करता है कि आप लो टेम्परेचर टेम्परिंग कर रहे हैं या मीडियम टेम्परेचर टेम्परिंग कर रहे हैं या फिर हाई टेम्परेचर टेम्परिंग कर रहे हैं। इस पूरी टेम्परेचर रेंज को तीन हिस्सों में तोड़ दिया जाता है। ओके, अब उसके बाद क्या होता है बच्चों, एक पर्टिकुलर टाइम तक आपको इस हीटिंग करने के बाद martensite की क्या होता है, उसका स्ट्रक्चर में कुछ चेंजेस आते हैं। क्या चेंज आते हैं बच्चों, कि जो single phase body centre tetragonal structure था, किसका, martensite का। martensite में सिंगल फेज होती है और बॉडी सेंटर टेट्रागोनल इसका स्ट्रक्चर होता है बच्चों, वो कन्वर्ट हो जाता है two phase body centred tetragonal में। याद रखना टू फेज, और वो टू फेज कौन कौन सी आ जाती है बच्चों, फेराइट एंड सीमेंटाइट। तो फेराइट और सीमेंटाइट आने की वजह से जिसमें फेराइट फेज है वो एक पर्टिकुलर डक्टिलिटी या सॉफ्टनेस प्रोड्यूस कर देती है। अब आप martensite को या उस स्टील को डायरेक्टली इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये जो स्ट्रक्चर होता है बच्चों आपका जो नया बनकर आया जिसमें टू फेज हैं, ये बिल्कुल स्पीरियोडाइट जैसा स्ट्रक्चर होता है, याद रखिएगा। लेकिन फर्क क्या होता है कि स्पीरोडाइट में जो Fe3C होता है वो बड़ा बड़ा होता है और यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं होता, जबकि टेम्पर्ड martensite में जो कि टेम्परिंग प्रोसेस के बाद बना है उसमें प्रेजेंट Fe3C जो होती है वो बहुत छोटी छोटी होती है और यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होती है in the form of particles, छोटे छोटे पार्टिकल्स की फॉर्म में। तो ये कुछ martensite की मैंने आपको इंपॉर्टेंट बातें बताई जो आपको याद रखनी है बच्चों, क्योंकि एग्जाम में इन्हीं बातों में से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। चलिए मिलूंगा किसी और टॉपिक के साथ किसी नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you very much and all the best.